हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे चैनल Mr Homoeopathic में। दोस्तों आज हम बात करेंगे बच्चों में दांत निकलने की समस्या के बारे में, यानी कि Dentition के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपके बच्चे के शरीर के अंदर कैल्शियम की पूरी मात्रा में हो और बच्चे के छठे महीने से लेकर के दसवें महीने के अंदर दांत निकलने लगते हैं, लेकिन यदि कैल्शियम की मात्रा कम हो तो दांत निकलने में थोड़ा सा परेशानी होती है और कुछ दिक्कतें आ सकती हैं, जैसे कि कभी-कभी बुखार चढ़ जाता हो और कभी-कभी हरे रंग का पीले कलर का दस्त आने लगता है, पेट में बदहजमी और दर्द होने लगती है, मुंह से ज़्यादातर लार गिरने लगती है और बच्चे बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो जाते हैं और कोई भी चीज़ पाते हैं वो मुंह के अंदर डाल लेते हैं और उसे चुबलाने लग जाते हैं। तो दोस्तों इस तरह की समस्या से आप ज़रा भी परेशान ना हो। आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे चले जाएं और उसे ये फ़ोटो दिखा दें। इस फ़ोटो में जो दवा है उसका नाम है कलकेरिया फॉस सिक्स एक्स। जी हाँ दोस्तों, ये दवा दो गोली देनी है, एक चम्मच पानी में डालकर सुबह में और एक चम्मच दो गोली डालकर देनी है रात में। मैं समझता हूँ जब तक ये दांत निकल पूरी तरह से ना निकल जाए इस दवा को खिलाते रहें। पूरा दांत निकलने के बाद ये दवा रोक दें। बच्चों की कैल्शियम की कमी भी पूरी हो जाएगी और दांत भी पूरी तरह से बाहर आ जाएंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।